वेलकम टू टाइम ओफिस, आज के इस वुडियो में हम आपको दिखाएंगे अगर ये टाइम ओफिस की बायोमेट्रिक मशिन की किसी भी प्रोड़क्त में डेट एंड टाइम सैट करने के बाद भी चेंज हो जाता है तो उसका क्या सॉल्यूशन है? डेट एंड टाइम को मेंटेन करने के लिए एक सीमोस सैल होता है हमें बस उसे चेंज करना है और आपका प्रोब्लेम सॉल्ल हो जाएगा सीमोस सैल मार्केट में किसी भी इलेक्ट्रोनिक की शॉप पे इजिली मिल जाएगा CR2032 इस मॉडल का सैल आपको पर्चेस करना है हम सजेस करते हैं कि मैक्स सैल कंपनी का सैल आप बाई करिए अब दिखते हैं सैल कैसे चेंज करना है इटाइम ओफिस की किसी भी बायोमेट्रिक प्रोडट्ट में आप इसी तरह से सैल चेंज कर सकते हो सबसे पहले मशीन से एडप्टर पिन निकाल कर मशीन को स्विच ओफ कर दीजिए ये जो चार स्क्रू है वो निकाल दीजिए संबाल कर बेक पोशन को निकाल लिए ये जो सैल है इसे हमें चेंज करना है निकालने से पहले वेरिफाई कर लिजिए जो सैल लगा है मशीन में उसका पॉजेटिव और नेगिटिव सैड कौन सा है नॉर्मली पॉजेटिव सैड उपर के सैड ही होता है यहाँ पे पूश करिए तो सैल निकल जाएगा न्यू सैल को यहाँ लगा कर पूश करिए अभी मशीन को अच्छे से बैक पूशन लगा कर चार स्क्रूल लगा दीजिए अपडेट एंड टाइम का प्रोब्लेम नहीं होगा फिर भी प्रोब्लेम आ रहा है तो स्क्रीन पे दिखाए गए नंबर पे कोंटेक करिए